हेलो मेरे फीचर डॉक्टर्स कैसे हैं आप लोग आई होप कि बहुत अच्छे होंगे दोस्तों सभी कोई को इस जनमस्टमी के पर बहुत बहुत सुबकामना है तो दोस्तों आज का ये वीडियो होने वाला है आपके लिए खास क्योंकि आज मैं इसमें बात करने वाला हूँ कि भाई हम लोग सभी कोई जानते हैं MBBS ना सभी कोई का फर्स्ट च्वाइस होता है तो क्या आपको ऐसा लगता है कि कुछ ऐसे भी जगह है जहां पर MBBS के कॉलेजिस को इगनौर किया जाता है और पता नहीं क्यों वहाँ पर बच्चे लोग इंट्रेस्ट नहीं लेते हैं और सीटे खाली भी रह जाती हैं और जल्दी सीटे भरती भी नहीं है भी राउंड वन और राउंड टू की कॉंसलिंग परिकिरिया है पुरी हो गई और उसके वाबजूत भी सीटे वहां के खाली है तो इस वीडियो में आपको पता चलेगा कि यह ऐसा कौन सा जगह है जहां पर MBBS की सीटे अभी भी है खाली और क्या वहां पर आपको जाना चाहिए वहां पर आपको अपको अब्मिशन लेना चाहिए और अगर बच्चे लोग छोड़ रहे हैं तो वजह क्या है उसका इस पूरी जानकारी मिलेगी आपको और दोस्तों अगरे भी तक आपने में चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबस्तों चानल को सब्सक्राइब कर लो बिल आइकन को प्रेस कर दें ताकि बाइलव जी डिमर साब के लिए हमेशा इसी तरीके के अपडेट्स लेके आता अभी तक मात्र उसमें सिर्फ 26 एडमिशन हुए हैं तो दोस्तों उत्तर बिहार के तीन मेडिकल कॉलेज चात्रों की पहली पसंद नहीं बन पा रहे हैं पहले राउंड में इसके MCH में केवल दो और DMCH में 18, 18 और GMCH बेतिया में 6 चात्रों ने दाखिला लिया है इन तीनों कॉलेजों में MBBS की 120-120 सीटे हैं दर असल पहले राउंड के लिए रिपोर्ट करने वाले कई चात्रों ने दूसरे मेडिकल कॉलेजों के लिए अपग्रेडेशन का विकल्प भर दिया है यानि आप यहां से समझ सकते हैं कि यह तीन कॉलेज है यह बच्चे लोगों का सीजन क्या है शहएद आगे इस वीडियो में पता चले 72 में से 70 ने कराया अपग्रेड इसके MCH के पहले राउंड के दाखिले के लिए 72 स्टुडेंट्स ने रिपोर्ट की थी लेकिन यहां आने के बाद 70 स्टुडेंट्स ने अपग्रेड के लिए फॉर्म भर दिया विद्यार्थियों ने एड्मिशन के लिए सेट रिजर्व कराई है इसके MCH की प्रचार प्रोफेसर आभा सीनहा ने बताया कि अभी जादतर चात्रों ने अपग्रेड का विकल्प भर दिया है एड्मिशन प्रभारी डॉक्टर अनन्त ने बताया कि दूसरे राउंड में चात्रों के आने की उम्मीद है इसके MCH के अलावा DMCH में 73 स्टुडेंट्स पहले राउंड में नमांकन के लिए पहुचे थे लेकिन सिर्फ 80 ने दाखिला लिया बाकी 55 चात्रों ने स्टुडेंट्स ने अपग्रेड का विकल्प डाल दिया है गौर्मिन वेडिकल में 82 चात्रों ने रिपोर्ट की थी लेकिन वनली 6 ने दाखिला लिया और 76 ने अपग्रेड भर दिया है शिक्षकों ने बताया जादतर चात्रों ने PMCH और NMCH में अपग्रेड का विकल्प दिया है तो दोस्तों अगर उनको यह आप्शन मिल जाता है अपग्रेडेशन का अपडेडेशन का मतलब होता है कि वो अपने उस कॉलेज को छोर कर दुसरे कॉलेज को प्रिफर कर रहे हैं वहाँ पे सीट बची हुई होंगे और शायद उनको सीट मिल जाए तो वो बिलकुल उस कॉलेज को छोर के दुसरे कॉलेज में चले जाते हैं तो यह अभी का यह क्यों important है क्योंकि कुछ colleges का infrastructure उतना बहतर नहीं हो पाता है वहाँ के education की facility शायद इन बच्चों लोगों को अच्छी ना लगे professor की कमिया बहुत ऐसी कई वजो है और record तो रहता ही है इनके previous year में जो बच्चे निकले फिर उसके बाद 5 सालों का record देख रहे हैं सब बच्चे लोग आजकल तेज तरार हो गया है और अपना career समझ पाते हैं कि मेरा career यहाँ पर set अच्छा हो पाएगा या नहीं हो पाएगा उसके वावजूद अगर उनको अच्छा लगता है तो रहते हैं नहीं तो फिर वह अपने आपको अप्ग्रेड करा लेते हैं अगर ऐसा हुआ हो तो प्ले इस वीडियो को लाइक किजएगा अपने दोस्तों लेगे वीच में शेयर भी करना मत बुलेगा क्योंकि उन्हें भी पता चले कि आके रेंबेबियस के सीटे कहीं कहीं खाली है अभी और क्यूं लोग शोड़ते हैं और आप ग्रेड कराते हैं इसी तरीके से अपने भाई अपने दोस्ते अपने मेंटर को आगे बढ़ाते रहे हैं में चानल को सब्सक्राइक करना मत बुलिए वह जल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो एक न्यू अपडेट के साथ बाई बाई टेक केर